Hello friends, welcome back to Pragati Mantra classes. My name is Shivangi Aggarwal. तो जैसा कि हम लोगों की मैथ्स की सीरीज चल रही थी और हम देख रहे थे अपना चैप्टर वर्ग एवं वर्गमूल, जिसमें कि अभी तक हम सीख चुके हैं डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स के जिसके द्वारा हम किसी भी नंबर का वर्गमूल निकाल सकते हैं। जितना भी अभी तक कॉन्सेप्ट था वर्ग और वर्गमूल के बारे में उसको हमने एक्सप्लेन कर दिया है, उससे रिलेटेड हमने क्वेश्चंस भी देखे, लेकिन आज हम उसी को कंटिन्यू करते हुए कुछ और अच्छे अच्छे कुछ डिफरेंट क्वेश्चन देखेंगे जो अभी तक के पीछे वाले जितना भी हमने देखा उसमें कवर अप नहीं हुए हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। तो आज के सेशन में आप लोगों का फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि किसी संख्या का वर्ग, किसी संख्या के वर्ग का फाइव बाय नाइन भाग यदि इकतीस सौ पच्चीस हो तो वह संख्या क्या होगी। मतलब अब इसने बोला है कि हमारे पास कोई संख्या है और उसका वर्ग है, ठीक है। हमने मान लिया, माना संख्या x, माना संख्या x। अब ये कह रहा है कि इसका हमने करा वर्ग और इसका हमने लिया कितना, फाइव बाय नाइन। देखो जब भी आपको हिंदी में का मिल जाए लिखा हुआ उसका मतलब कि आपको मल्टीप्लाई करना है, और इंग्लिश में अगर आपको मिल जाए ऑफ लिखा हुआ, ठीक है, तो आपको करना है फिर से मल्टीप्लाई। ऑफ और का का मतलब अगर हम देखें तो मैथ्स में एक ही है, ठीक है। यानी कि इन्होंने क्या बोला है, स्क्वायर ऑफ फाइव बाय नाइन, ठीक है, सॉरी मतलब five by nine of any square, ठीक है। मतलब हमें क्या करना है यहाँ पे कि जो फाइव बाई नाइन है, ठीक है, वो किसका पार्ट है, किसी स्क्वायर का। फाइव बाई नाइन जो पार्ट है वो किसके बराबर है, थ्री वन टू फाइव के बराबर है। तो हमें क्या करना है, एक्स स्क्वायर की वैल्यू फाइंड करनी है, जिसमें कि हमें चार पांच ऑप्शंस भी दिए हुए हैं। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, सिंपली जैसे हम अभी तक सिंप्लीफाई करते थे चीज़ों को, हम क्या करेंगे, ये जो हमारा फ्रैक्शन हमें दिया हुआ है यहाँ पे, इसको हम ले जाएंगे दूसरी साइड पे और ये हो जाएगा इसका रेसिप्रोकल, बिल्कुल इस तरीके से। अब देखिए फाइव से कैंसिल आउट करना शुरू करेंगे तो ये आएगा हमारा फाइव सिक्स जा, फाइव टू जा और फाइव फाइव जा, ये आ चुका है। अब देखो यहाँ से हम स्क्वायर हटाएंगे तो यहाँ पे हम क्या लगा देंगे, अंडर रूट लगा देंगे, तो ये आ जाएगा six two five into nine. अब बताओ मुझे जो सिक्स टू फाइव होता है वो किसका स्क्वायर होता है मैम, अब तो हम जानते हैं कि ट्वेंटी फाइव का होता है और ये थ्री का होता है। तो ये जो हमारा आंसर आ चुका है ये आ चुका है सेवेंटी फाइव। अब किसी अगर स्टूडेंट को दिक्कत है कि ये सब मैंने कैसे करा, इसमें से मैंने ट्वेंटी फाइव कैसे निकाला, थ्री कैसे निकाला, तो आप लोगों को काम करना है कि सारी जो प्रीवियस लेक्चर्स हैं हमारे इस चैप्टर से रिलेटेड वो आपको जाके देखने पड़ेंगे, क्योंकि वहाँ पर हम ये सब चीज़ें सीख चुके हैं कि किस तरीके से अंडर रूट के अंदर से हम पेयर बनाते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, उनके पेयर्स को बाहर निकालते हैं, या फिर आप लॉन्ग डिवीजन के थ्रू भी ये कर सकते थे, या फिर बहुत सारे स्टूडेंट्स को तो भी ये याद भी हो गया होगा कि जो सिक्स ट्वेंटी फाइव होता है वो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर होता है, तो वहाँ से हम इसको डायरेक्टली भी कर सकते हैं। तो हमारा आंसर आ चुका है x is equal to seventy five, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है हमारे पास ए, चलिए अब चढ़ते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन बहुत सिंपल सा आपकी स्क्रीन पर, और हमें दिया हुआ है 0.9 का स्क्वायर। अब देखो वही फिर से अगर कोई बच्चा ये गलती ना कर दे बिल्कुल भी, कि जैसे कि ऑप्शन भी दिया हुआ है कि 0.3 का इसको स्क्वायर मत लिख के आ जाना या 0.03 का इसको स्क्वायर मत लिख के आ जाना, ठीक है जी, ये आंसर हो जाएगा हमारे पास गलत, बिल्कुल ठीक है। तो आप इसको कैसे करके आओगे, आपको काम क्या करना है, वह यहाँ पे हम लॉन्ग डिवीजन मेथड लगाएंगे, क्योंकि हमने देखा था कि जब हमें किसी डेसिमल वाले नंबर का जो कि एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है तो उसका हम कैसे निकालते थे, लॉन्ग डिवीजन मेथड के थ्रू। तो आप इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि कौन सा वाला ऑप्शन इसका एकदम ठीक है। हमने ये एग्जाम्पल्स में भी देखा था लास्ट क्लास में। चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, यानी कि आज के थर्ड क्वेश्चन की तरफ अब हम चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है x upon root two point two five is equal to five five zero. अब देखो इस क्वेश्चन को करने के तरीके। अब हम इस क्वेश्चन में सबसे पहले क्या कर सकते हैं, या तो एक काम कर सकते हैं कि हम यहाँ से अंडर रूट हटाने के लिए क्या करें, हम यहाँ पे अंडर रूट हटाने के लिए दोनों साइड पे स्क्वायरिंग कर दें, क्योंकि हमने देखा था कि इसकी पावर कितनी होती है। अगर हम इसको करनी के फॉर्म में लिखें तो इसका मतलब है कि 2.2 की जो पावर है वो कितनी है, वन बाई टू। और हम जानते हैं अगर मुझे इस वन बाई टू को हटाना है तो मुझे टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। टू से मल्टीप्लाई करने का मतलब है कि मैं दोनों साइड पे क्या करूँ, स्क्वायरिंग कर दूँ। ठीक है जी, स्क्वायरिंग करने का मतलब होता है कि मैं दोनों साइड पे वर्ग कर दूं इन दोनों संख्याओं का। तो देखो ये क्या हो जाएगा, x इंटू एक्स। अब यहाँ से ये टू से ये वाला टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट टू फाइव और इज इक्वल टू में five five zero multiply five five zero. ठीक है जी, देखिए सॉल्व करना शुरू करेंगे तो ये आएगा हमारे पास, मल्टीप्लाई आपको नहीं करना है अभी, देखो क्यों, समझ में आ जाएगा एक मिनट में। टू पॉइंट टू फाइव डेसिमल हटाएंगे, जीरो जीरो आ जाएगा, दो जीरो से हमारी दो जीरोस कैंसिल हो गई। ठीक है जी, अब देखो, अब आप सोचिए बताओ कि जो टू टू फाइव होता है ये किसका स्क्वायर होता है, ये होता है हमारे फिफ्टीन का स्क्वायर। यानी कि अब मैं इसको लिख सकती हूँ, यहाँ पे तो फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव चल ही रहा है, यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन और यहाँ पे चल रहा है एक्स स्क्वायर। जैसे ही हम यहाँ से अब एक्स स्क्वायर हटाएंगे तो हमारा उधर की साइड पे क्या आ जाएगा, अंडर रूट आ जाएगा। यानी कि ये जो सारी वैल्यू है हमारी ये अंडर रूट में चली जाएगी। और अंडर रूट में से बाहर निकालने के लिए हम जानते हैं मैम हमें क्या करना पड़ता है, एक एक को हम बाहर निकाल लेते हैं। अब आप इसका मल्टीप्लाई कर देंगे और ये आ जाएगा आपके पास आपका आंसर। ठीक है, अब इसके दो तरीके हो सकते थे, या तो आप डायरेक्टली यहाँ पे वन पॉइंट फाइव कर लेते तो भी आपका आंसर आ जाता। ठीक है, अगर आप ऐसे करना चाहते हो तो इस तरीके से कर सकते हो, दोनों ही मेथड ठीक है, दोनों ही मेथड में कोई दिक्कत नहीं है, आंसर आपका दोनों ही मेथड से सेम आएगा। इसी तरीके से अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है अंडर रूट में one point two one multiply zero point nine One point one into zero point one one. देखो अब इस क्वेश्चन को करने का तरीका, अगर हम सबके वर्गमूल निकालेंगे स्टूडेंट्स तो ये तो बहुत टफ हो जाएगा हमारे लिए, है ना। पॉइंट इलेवन का निकालना, वन पॉइंट वन का निकालना। तो इसे सिंप्लीफाई करने के लिए हम सबसे पहला स्टेप क्या करेंगे, सबसे पहले हमें इनके डेसिमल्स को हटाना होगा। देखो डेसिमल्स हमारे एक यहाँ पर है, एक हमारा डेसिमल यहाँ पर है, एक इधर और एक इधर, चार डेसिमल है। इन डेसिमल्स को हटाएंगे। डेसिमल्स को हटाने का तरीका हम देखते हैं, वो क्या मिलेगा हमें कि जैसे ही हम ऊपर से डेसिमल्स हटाएंगे, दशमलव हटाएंगे, तो नीचे हमारी जीरोज आएंगी, और जब हम नीचे वाले दशमलव हटाएंगे तो हमारी जो जीरोज हैं वो ऊपर लगेंगी। देखिए किस तरीके से हमने लिखा इसको वन टू वन। अब देखो पॉइंट के बाद कितनी डिजिट है यहाँ पे, दो डिजिट है, तो नीचे हमारी दो जीरोज आ जाएंगी। ठीक है, ये हमने किसकी हटाई, इसकी। अब देखो जैसे ही आप नाइन की जीरोज हटाओगे तो कितनी, एक, तो यानी कि यहाँ पे आ जाएगा टेन, क्योंकि पॉइंट के बाद हमारे पास एक डिजिट है। इसी तरीके से हम यहाँ की हटाएंगे तो हमने क्या देखा, जैसे ही हमने वन पॉइंट वन की हटाई तो हमारे पास एक जीरो आई, और जैसे ही हमने इसकी हटाई तो ये आई हमारे पास दो जीरो। अब ये सारा काम हमारा चल रहा है अंडर रूट में। देखिए यहाँ पे सब अंडर रूट में है। ये देखो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, टेन से हो गया हमारे पास टेन कैंसिल। ध्यान से देखो तो ये हमारा जाएगा इससे इलेवन टाइम्स और ये फिर से कट जाएगा इलेवन टाइम्स, यानी कि हमारे पास अंडर रूट में क्या बच गया, नाइन। और हम जानते हैं नाइन किसका अंडर रूट होता है, ये होता है हमारे थ्री का, यानी कि हमारा जो ऑप्शन नंबर है टू वो हो चुका है एकदम ठीक। तो सबसे पहला काम ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना है, डेसिमल को हटाना है। अब ये चीज़ें आप चाहो तो अपनी कॉपी में जहाँ पे आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो वहाँ पे आप नोट बना बना के लिखते रहिए, ताकि एग्जाम टाइम में आपको दिक्कत ना हो कि डेसिमल वाले क्वेश्चन में क्या करना है। इसी तरीके से कल हमने देखा था एक विदाउट डेसिमल वाला क्वेश्चन जिसमें बहुत सारे हमारे पास अंडर रूट थे, root thirty two, root forty eight, तो उनको हमने क्या करा था, गुणनखंड विधि से सॉल्व करा था। तो वहीं पर लिख लीजिए कि छोटे छोटे नंबर्स होंगे, पूर्ण वर्ग संख्याएं नहीं होंगी, तो हम क्या करेंगे, उसको गुणनखंड विधि से सॉल्व करेंगे। ठीक है जी, इसी तरीके से अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में अब हमें दिया हुआ है अंडर रूट में zero point zero one plus under root में zero point zero zero six four, ये हमें दिया हुआ है क्वेश्चन। अब देखो इस क्वेश्चन को करने का तरीका, डेसिमल में अंडर रूट है हमारे पास, हमें दिखाई दे रहा है कि 64 तो हम जानते हैं किसका होता है, 8 का स्क्वायर होता है, लेकिन अभी जो पॉइंट जीरो जीरो आ रही है इनको हम कैसे सॉल्व करेंगे। ध्यान से देखो डेसिमल के बाद हमारे पास कितनी डिजिट है, चार डिजिट है, मतलब जो हमारा आंसर आएगा उसमें डेसिमल के बाद कितनी डिजिट्स आएंगी, हमारे पास दो डिजिट आएंगी। और वो दो डिजिट कौन सी होंगी, क्योंकि हम जानते हैं 64 का किसका स्क्वायर होता है, 8 का स्क्वायर होता है, तो यहाँ पे एक डिजिट तो आ जाएगी 8, लेकिन हमें दो डिजिट चाहिए तो यहाँ पे आ जाएगा पॉइंट जीरो एट, यानी कि हमारे पास आंसर आ जाएगा जीरो जीरो वन, ये आ गया हमारे पास पॉइंट जीरो एट। ऐड करेंगे इसको तो ये आ जाएगा हमारे पास जीरो पॉइंट जीरो नाइन। और स्टूडेंट्स ध्यान से देखिए, अब मैं इसको लिख सकती हूँ पॉइंट रूट हटा के पॉइंट थ्री। और ऐसा मैंने क्यों लिखा, क्योंकि देखो जैसे ही मैं पॉइंट थ्री को पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई करूंगी तो ये पॉइंट जीरो नाइन मेरे पास आंसर आ जाएगा। आप चाहे तो मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, लेकिन आप कभी भी पॉइंट नाइन को पॉइंट थ्री नहीं लिख सकते, ये बात आप ध्यान रखिए, क्योंकि जैसे ही आप पॉइंट थ्री की पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारे पास ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन, ना कि पॉइंट नाइन। ठीक है जी, इन दोनों क्वेश्चंस में बहुत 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 एक मेजर डिफरेंस है। तो ये आपको मिस्टेक अपने एग्जाम में नहीं करनी है, क्योंकि एग्जामिनर आपको यहीं पे फंसाने की कोशिश करेगा। एग्जाम टाइम पे एक तो प्रेशर होता है एग्जाम का, ऊपर से टाइम का प्रेशर, सही करने का प्रेशर, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का प्रेशर, तो वहीं पे, ठीक है, यही चीज़ें हमें, छोटी छोटी चीज़ें जो आज हम सीख रहे हैं, यही चीज़ें हमें हमारे एग्जाम में हेल्प करेंगी। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है, देखिए हमें यहाँ पर रूट फाइव की वैल्यू दी हुई है टू पॉइंट टू फोर, फिर हमें दिया हुआ है रूट सिक्स की वैल्यू टू पॉइंट फोर फाइव। और देखिए क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हमें root two by three upon root five by six, ठीक है, इसकी हमें वैल्यू फाइंड करनी है। अब देखो अगर हम ध्यान से देख पा रहे हैं तो हमें इन दोनों की वैल्यूज़ तो पता है, लेकिन इसमें से हमें किसी की वैल्यूज़ नहीं पता। और हम ये भी जानते हैं कि अगर मैं इसकी वैल्यूज़ निकालने जाऊंगी तो वन पॉइंट फोर वन आएगी, फिर आएगी वन पॉइंट सेवन वन, फिर उनको डिवाइड करना, तो ये अपने आप में टफ काम हो जाएगा। तो देखो हम डायरेक्टली यहाँ पे वैल्यू पुट नहीं करेंगे। वैल्यू पुट करने से पहले हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा हम कर लेते हैं सिंप्लीफाई। देखो कैसे, बिल्कुल ध्यान से देखना है, आज का हमारा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखिए इसको हमने अभी एज इट इज छोड़ दिया है पहले वाले नंबर को। अब इस वाले नंबर को आप देखो, क्या मैं इसको लिख सकती हूँ फाइव टू इंटू थ्री, सिक्स को मैंने लिख दिया टू इंटू थ्री, ठीक है जी। अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको मैं लिख सकती हूँ अलग अलग root two upon root three. इसी तरीके से इसको हम लिख सकते हैं रूट फाइव, इसी तरीके से इसको हम लिख सकते हैं root two into root three. यहाँ तक किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम ले लेते हैं एलसीएम। जब हम एलसीएम लेंगे स्टूडेंट्स तो ये क्या आएगा, ये आएगा root two into root three, ठीक है जी। अब देखो जब आप इसे मल्टीप्लाई करोगे इसकी, तो ये हमारे पास क्या वैल्यू बन जाएगी, ये हमारे पास बन जाएगा root two into root two और ये बन जाएगा हमारे पास रूट फाइव, ठीक है। यहाँ तक कोई किसी को कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। सिंपली हमने एलसीएम लिया है, देखो एलसीएम लिया हमने root two root three, root three से रूट थ्री कैंसिल तो रूट टू बचेगा, इसीलिए हमने रूट टू से यहाँ पे करिए मल्टीप्लाई। अब हम जानते हैं जब सेम रूट की सेम रूट में मल्टीप्लाई होती है तो ये बन जाएगा हमारे पास टू, ये आया हमारे पास रूट फाइव और अपॉन में आया हमारे पास रूट सिक्स। अब देखो अब हम एग्जैक्टली वैल्यू पुट कर सकते हैं जो हमें क्वेश्चंस में दी हुई थी, क्योंकि हमारे पास टू आ चुका है। अब जो हमारी कैलकुलेशन है काफ़ी हद तक हमारे पास ईजी हो चुकी है। तो हम क्या पुट करेंगे, टू प्लस रूट फाइव की value two point two four, root six की value two point four five. Addition करेंगे तो ये आ जाएगा फोर पॉइंट टू फोर और हम इसको डिवाइड कर देंगे किससे, टू पॉइंट फोर फाइव से। ठीक है, अब ये आप लोगों का होमवर्क है, आप मुझे डिवाइड कर कर बताएंगे कि इसका जो ऑप्शन है वो हमारे पास कौन सा वाला ठीक है। अब देखिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है root two plus one upon root two का होल स्क्वायर। अब देखो इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। अगर हम ध्यान से देख पा रहे हैं तो जो हमने अपनी पहले आइडेंटिटीज यूज करी थी, यानी कि लास्ट सेम में कौन सी, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ये क्या होती थी हमारे पास, ए स्क्वायर बी स्क्वायर और टू ए बी। उसी आइडेंटिटी को यूज करते हुए हम यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे। कैसे, तो देखिए ए हमारे पास क्या बन गया रूट टू और बी बन गया वन अपॉन रूट टू। सबसे पहले हम करेंगे सबसे पहले वाले नंबर का स्क्वायर यानी कि रूट टू का स्क्वायर, फिर हम देखेंगे बी का स्क्वायर यानी कि वन अपॉन रूट टू का स्क्वायर, फिर हम देखेंगे two into root two into one upon root two. Simply हमने क्या करा है, ए को हमने क्या माना था रूट टू, बी को हमने क्या माना था वन बाई रूट टू, हमने यहाँ पे बस उनकी जस्ट वैल्यू पुट करी है अभी तक। अब देखिए ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा वन अपॉन टू और ये देखिए रूट टू से रूट टू कैंसिल, तो ये बच गया टू। सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा four plus one by two, यानी कि जब आप एलसीएम लोगे तो फोर टू जा एट और नाइन, यानी कि आंसर आ चुका है हमारे पास नाइन बाई टू, जो कि है हमारे पास। अब देखो ऑप्शन में हमें नाइन बाई टू ना देखिए, उसने हमें डायरेक्टली यही ऑप्शन दिया हुआ है, तो यही हो जाएगा हमारे पास हमारा आंसर, यानी कि चार एक सही बटे दो। ठीक है जी, यानी कि थर्ड ऑप्शन हो चुका है हमारा ठीक। इसी तरीके से अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर, जिसके लिए अभी तक हमने इतनी सारी चीज़ें सीखी। मतलब अब हम चलते हैं वर्गमूल के एप्लीकेशंस की तरफ। मतलब अब हम उन चीज़ों को देखेंगे कि जिसके लिए हमने इतनी सारी चीज़ें सीखी, तो आखिर हमें उन क्वेश्चंस को किस तरीके से अप्लाई करना है, उस कॉन्सेप्ट को हम अपनी डेली लाइफ में कहाँ यूज़ कर सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। अब हमें दिया हुआ है एक टोकरी में बारह सौ पचास फूल हैं, यानी कि हमारे पास कोई टोकरी है और उसके उसमें कितने फ्लावर्स हैं, ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी। अब करना क्या है इस फ्लावर का, इनमें इसने बोला हमें कि एक व्यक्ति किसी नगर के प्रत्येक मंदिर में उतने ही फूल चढ़ाता है जितने उस नगर में मंदिर हैं। कि मान लीजिए एक व्यक्ति है, उसके पास ये फूलों की टोकरी है और वो प्रत्येक मंदिर में उतने ही फूल चढ़ा रहा है जितने की उस नगर में मंदिर हैं। अब ना तो हमें मंदिर पता और ना हमें उन फूलों की संख्या पता, लेकिन हमें इतना पता चल गया है कि ये जो फूलों की संख्या है और मंदिर की संख्या है ये आपस में बराबर है। ठीक है, अब उसने बोला कि यदि उसने कुल आठ टोकरी फूल चढ़ाए हों, ठीक है, उसने हमें टोकरी की फूलों की संख्या भी बता दी। मतलब उसने हमें क्या कर दिया स्टूडेंट्स, उसने हमें बोला कि भाई एक टोकरी में आपके पास कितने फूल हैं, एक टोकरी में हमारे पास है 1250 फूल, और हमारे पास टोटल टोकरियां कितनी है इस टाइप की, हमारे पास हैं टोटल आठ टोकरियां, और आठ टोकरियों में कितने फूल हो जाएंगे, ये हो जाएंगे आठ इंटू बारह सौ पचास। अब देखो हमने क्या करा इन सारे फूलों का, हमने मंदिरों में फूल चढ़ाए, और कितने फूल चढ़ाए, जितने कि वहां पर मंदिर थे। मतलब वो हमसे क्या कह रहा है कि इस फूलों का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो हमने इस तरीके से करा है बिल्कुल बराबर बराबर कि दो चीज़ें हमारे पास सेम हैं। अब देखो जब भी आपके पास ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिले कि जहाँ पे हमारी दो वैल्यूज एकदम सेम आ रही हो, ठीक है, और आपको टोटल नंबर भी पता हो, तो उस केस में हम क्या करते हैं, हमेशा वर्गमूल निकालते हैं। अब देखो इस क्वेश्चन में अगर मैं वर्गमूल निकालूं तो हमारे पास दो तीन मेथड्स हैं। कौन कौन से, एक तो ये है कि मैं इसके छोटे छोटे यहीं पर पार्ट्स करके लिख लूँ, जैसे कि मैं इसको लिख सकती हूँ फोर इंटू टू, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसी तरीके से हम इसको ब्रेक करके लिख लेंगे। तो जब मैंने इसको इसे मल्टीप्लाई करा तो ये हो गया हमारे पास पच्चीस सौ, और हम जानते हैं पच्चीस सौ किसका होता है, पाँच सौ का, और ये होता है दो का, यानी कि उसने एक मंदिर में हज़ार फूल चढ़ाए होंगे। ये तो था हमारे पास एक तरीका। लेकिन अगर किसी स्टूडेंट को डायरेक्ट मेथड समझ में नहीं आता है, क्योंकि डायरेक्ट मेथड आपको तब समझ में आएगा जब आपने अच्छे से सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी है, सब चीज़ें आपको आ चुकी हैं। लेकिन अगर किसी को अभी भी स्टिल कोई डाउट है तो आप इसी तरीके से अपना प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड लगाइए और उस तरीके से भी कर सकते हो, या फिर आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करने के बाद लगाइए अपना लॉन्ग डिवीजन मेथड और आप उससे भी अपना आंसर निकाल सकते हो। आप किसी भी मेथड से आंसर निकालो, ठीक है, आंसर आपका यही आने वाला है, ठीक है जी। तो देखो सॉरी यहाँ पे पचास होगा तो पचास इंटू ये सौ आएगी, ठीक है। इस तरीके से हम अपना क्वेश्चन ये कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे कुछ वर्गमूल चैप्टर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी, क्योंकि जितनी भी चीज़ें वर्ग से वर्गमूल से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते थे वो सब आपको इन वीडियोस में कवर अप करवा दिए गए हैं। लेकिन जो बच्चे ये आज का वीडियो पहली बार देख रहे हैं, पहले आप जाकर पुरानी वीडियोस को देखिए, ठीक है, जो इससे पहले वाली वीडियोस बनी हुई है उनको देखिए, क्योंकि आज तो केवल हमारी एक प्रैक्टिस क्लास थी, उसमें आपको मैंने कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं सिखाया, बल्कि बस जो कॉन्सेप्ट सिखाए थे उनकी प्रैक्टिस करवाई गई है। तो अगर आपको कॉन्सेप्ट समझना है तो प्रीवियस लेक्चर को आपको देखना पड़ेगा। आई होप आपको आज का लेक्चर पूरा समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइम से मिलते रहें। किसी डिस्कशन या डाउट के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक पढ़ते रहिए। All the very best.